एलो फ्रेंट्स वल्कम टू जीगे स्टडी तो HPPSC का एक्जाम पैटर्न जो है वो चेंज चुगा है आप सभी को पता ही होगा यह आपके सामने है कि हिमाचल जीगे आपसे 30 मार्क्स की करेंट अफेर्ज आपसे 30 मार्क्स के हिंदी और इंग्लिश आपके से जो है वो 2020 मार् दी होगी ठीके क्यूंकि पेपर वन भी होना है आपका और पेपर टू भी होना है एक ही दिन में आपके दोनों जो है वो पेपर करवाए जाए अप्लस आपकी नेगिटिव मार्किंग भी है तो आपको अच्छे से जो है वो तैयारी करनी पड़ेंगी बड़ फिर भी तो वीडियो को शोई से लेकर लास्तक जरूर देखेगा ठीक है जी चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं करंट फिर की करंट फिर जो पूछे जाएंगे वह आपसे 30 मार्क्स के पूछे जाएंगे यानिकि 30 नंबर की और बहुत अच्छा नंबर है सबसे 20 आपकी हिंदी और 20 इंग्लिश ठीक है और उसके बाद पेपर 2 वो आपको एक्जाम के टाइम पर ही पता लगया तो अगर बात करें करंट फिर की जिसमें आपको 13 मार्क्स जो है वो कवर करने है चाहे वो नेशनल हो चाहे इंटरनेशनल हो तो उसमें जो आप सबसे पहले टॉपिक कवर करेंगे वो होंगे आपके अपोइन्मेंट ठीक है उसके बाद आपकी मिल्टरी एकसराइज फिर आपके इंपोर्टन डेज उसके बाद न्यू स्कीम्स जो भी स्टेट्स की होती है फिर कोई भी प्लान या पॉलिसी आपकी जो नहीं आई है उसके बाद अटिकल को लेकर किसी स्टेट में चेंजिस हुए है या कोई अमेंडमेंट हुआ है तो वो सारी चीज़े आपको पढ़नी पड़ेगी उसके साथ साथ मोस्ट इंपोर्टन एकनॉमिक सर्वे और बजट आपको जो है वो पढ़ना पड़ेगा यहां पर मैं बात कर रहा हू अगर आप भी खुद भी अनलाइस करोगे तो आपको पता लगेगा कि maximum जो question पूछे गए है वो या तो appointment से पूछे गए है कि भाई इसका नया अध्यक्ष कौन बनाया है या किस किस देश का अगर internationally बात करें कौन PM बनाया नया तो उस तरीके से ठीके जी फिर military exercise यहाँ पर है उसके बाद new scheme states की कि state ने जो है वो कौन से scheme चलाई है और वो scheme जो है वो किस से related है दो तरीके से question जो है वो पूछ जाते है कोई plan चलाए है कोई policy नहीं चलाई है science and technology मैंने आपको पता दिया कोई inventions की गई है जारे तर जो है वो इस रो वगरा से related जो है वो आप से question पूछ जाते हैं तो वो सारे आपको पता होने चाहिए ठीक है कौन-कौन सी IIT है जिनोंने जो है वो new inventions की है उसके बाद quality related किसी article को लेकर कुछ किसी state ने को decision या कुछ भी उससे related amendment हुआ है वो सारे चीज़े आपको पता होने चाहिए और economical survey plus budget कौन-कौन से area को ये इंडिया के case में आपको पढ़ना है ये ही सारे important topics हैं जो कि आपके current affair में पूछे जाएंगे इससे बाहर आपके current affair नहीं बनेंगे ये चीज़ आप जब भी आप read करोगे कोई भी आप अगर book वगएरा लोगे तो आपको खुद ही देखने को मिल जाएगा कि maximum question जो है वो इसी के around गुमते है appointment, military exercise, important days, new schemes वगएरा तो यही topic जो है वो आपको cover करने हैं अच्छा एक और चीज़ कहा है कि आपको currently जो चल रहे हैं आपके current affair वो भी cover करने पड़ेंगे प्लस back के one year के current affair भी आपको cover करने पड़ेंगे तो आपको करना क्या है कि section wise notes अगर आपको suitable लगे तो previous year current affair के आपको section wise notes बनाने ठीक है और जो daily के अगर बात करें तो 10 से 20 current affair आपको read कर रहे है ये दो चार बच्चों ने मुझसे पूछा भी ता personally message करके कि जो current affair है उनको किस तरीके से approach किया जाए तो उनके लिए यही answer है कि जो previous year मालीजी आप एक साल के लिए prepare कर रहे हो ठीक है एक साल का पि point हुए है उसका एक notes बना लीजिए ठीक है फिर military exercise देख लीजे 2022 की कौन कौन सी किस किस किये देश के बीच में और कहा पर जो है वो हुई थी इसी तरीके से जो previous year के है वो आप अगर section wise बना कर चलोगे कि appointments फिर military exercise important days तो आपके लिए जो है वो जादा beneficial रहेगा बाकि daily के current role play करेंगे तो 30 marks जो है वो आपको cover करने यह चीज़ याद रखेगा अच्छा अगर बात करें books की एक बार मैं इसको raise कर देता हूं तो books की अगर बात करें तो सबसे पहली देखिए आप कोई भी magazine follow कर सकते हो तो प्रत्योगिता दरपन मैं आपको suggest कर रहा हूं online और offline दोनो तो daily आपको जो है वो online आपको read करने पढ़ेंगे directly search मारिए बहुत अच्छी websites है एक ही website को जो है वो particular अपने लिए choose कर लेजे कि मुझे current fair यही से पढ़ने फिर यहाँ पर monthly प्रत्योगिता दरपन आती है जिसको आप ले सकते हो तो monthly प्रत्योगिता दरपन में आपकी जो ह यहाँ पर आपके skip हो गए है वो भी यहाँ पर जो है वो cover हो जाएंगे अच्छा एक तो आपको अगर offline पढ़ना पसंद है तो आपने नजदीकी store से आप परचीज कर सकते हो प्रत्योगिता दरपन या फिर कोई भी आप extra जो है वो magazine पहले से use करते हो वो ले सकते हो online की पारी books जो है वो मिलेंगी बस आप वहाँ पर download नहीं कर सकते है उससे notes आपको महाँ पर बनाने पड़ेंगे अगर आप purchase नहीं करना चाहते हो मंतली मंतली तो आप वहाँ से जाकर जो है वो उसको read कर सकते हो तो यह भी रखिएगा बाकि आप परिक्षा booster को join कर सकते हो description में मैंने link दे दिया है वहाँ पर भी हम आपको 60 second में जो है वो current affair समझा देते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत काम है और free of cost है तो आपको जाकर जो है वो जुरूर subscribe कर ले रहा चाहिए description में link है जोड के रखिएगा ठीके अपने साथ परिक्षा booster को क्योंकि आने वाले समय म में बहुत काम हैगा और फिर मैं आपको आने वाले समय में बताऊंगा कि कितने current affair वहां से पूछे गए थे क्योंकि maximum चीजें वहां पर important cover की जागी बागे प्रतोगी तरफड मैंने आपको पता दिया और online sources बता दिया previous year के आपको जो है वो section wise करने है और जो daily है वो daily आपक है बाद में बना लीजे घर आकर ठीक है बड़ आपको कही पर भी time लगता है 10-20 current affair पढ़ लीजे किसी के साथ discuss कर लीजे इसी तरीके से आपके जो है वो मन्त में बहुत सारे current affair तयार होगे और अगर आप मन्तली पढ़ना सोचोगे तो 300-500 current affair हो जाते वो थोड़ा जो है व पहले क्या होता है जब HPSC पेपर लेता था तो आपको यह पता नहीं होता है कितनी जो है वो HPG के आपसे पूछी जाएगी बट जो आपका जादा तरह होती नहीं वो HPG के ही होती दी बट आपको clarify कर दिया गया है कि 30 नंबर की HPG के आपसे पूछी जाएगी अब इसमें को क्या करना है जियोग्रफी में चोटियां बगेरा सब कुछ आपको कवर करना है ठीक है पॉलिटी में ठीक है क्या क्या पॉलिटिकल जो हिस्ट्री रही है हिमाचल प्रदेश की और एकनॉमी में क्या क्या कल से जो है वो classes शुरू हो रही है बहुत जारा gap पढ़ चुका है क किसी जरूरी काम से बट कल से जो है वो detail classes शुरू हो रही है तो अगर आप हिमाचल जी के 30 marks की अच्छे से प्रिपेर करना चाहते हो ठीक है तो आपको study के साथ जुड़े रहना है कल से classes शुरू हो जाएंगी detail में आपको जो है वो समझाय जाएगा करवाय जाएगा उसके बात जो है वो हम mcqs भी cover करेंगे तो यह चीज याद रखेगा ठीक है सबसे पहले बैटर आपके यह लिए यह रहेगा कि अगर आप खुद से तयारी कर रहे हो तो 12 districts आपको जो है वो cover करने है अगर आप यह 12 districts सबसे पहले cover करते हो तो आपका approximately 90% syllabus जो है वो cover हो जाएगा क्योंकि अगर आप मालीजे चमबा पढ़ते हो चमबा district पढ़ रहे हो तो आप क्या कर रहे हो आप उसकी geography भी पढ़ रहे हो आप उसकी history भी पढ़ रहे हो आप उसकी economy भी पढ़ रहे हो ठीक है उसके लावा कौन-कौन से temple वहाँ पर है ठीक है जो आपकी जलविद्वित आप कौन-कौन से है तो automatically आप क्या कर रहे हो history भी कवर कर रहे हो geography भी पॉलिटी भी economy भी ठीक है तो यह सारी चीज़े कवर हो रहे है तो बारा district की जब कवर कर लोगे तो क्या होगा कि 90% slaves आपका तयार हो जाएगा बचा 10% वह आप फिर जैसे की important जो आपकी जैसे की personalities होग प्लस बजट से आपके बनेंगे यह मैं सोचिएगा कि आप अमर उजाला पढ़ लेते हो या फिर आप दिव्य हिमाचल पढ़ लेते हो या फिर आप गिरी राज पढ़ लेते हो तो महां से आपके करंटे फिर पूचे जाएंगे ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है जि यहाँ पर आपकी Automatically History, Geography, Quality, Economic Cover होती चलेगी क्या करना है पहले Basic हिमाचल जी के पढ़ लेनी है बाकी कल से Classes कर रहे है अगर आप हमारे साथ जुड़ों की डिटेल में Free of Cost है YouTube पे आएंगी तो उसमे Automatically आपकी Cover हो ही जाएंगी ठीक है जी उसके बाद Books की अगर बात करें त हिमाचल दरपन आप Follow कर सकते हो, sufficient है हिमाचल दरपन अगर आप Follow कर रहे हो, अगर आप हिमाचल दरपन के इलावा कोई और Book Follow कर रहे हो, तो वो भी आपकी इन exams के लिए sufficient है, The Wonderland हिमाचल प्रदेश पढ़ने के आपको अभी फिलाल के लिए ज़रूरत नहीं है, हाँ अगर हिमाचल दरपन आपके Tips पर याद है, हाँ मुझे अच्छे से आती है, तो आप जाकर The Wonderland हिमाचल प्रदेश पढ़ सकते हो, हिमाचल दरपन बहुत sufficient है, आपको यहाँ पर Topic Wise भी मिल जाता है, प्लस MCQs भी मिल जाता है, कोई और Book Follow कर रहे हो, तो वो भी ठीक है, बड़ कोशिश करूँगा कि उसके last में मैं खुद से बनाकर आपके लिए MCQs लेकर आउं, या फिर आपके पास इतना time हो, तो आप खुद से MCQs बनाएंगे, इससे होगा क्या कि आपकी बहुत जादा help होगी, बहुत जादा आपको याद रहेगा, क्योंकि आपको खुद से अगर आपकी basic clear है, तो आप MCQs पढ़िए, अच्छे से तैयार कीजिए, अगर आपकी basic clear है, तो पहला अपना detail में reading कीजिए, ठीक है, यही बात मैं आपको बोह रहा हूँ, कि पहले detail reading कीजिए, उसके बाद MCQs को practice कीजिए, बाकी choice आपकी है, आप अपने तरीके से तैयार कर सकते हो, बट survey और budget को पढ़ना जो है, वो मत बूलेगा, इसमें से बहुत ज़्यादा question आपसे पूछे जाएंगे, बात करें कर हिंदी की, देखें, हिंदी भी इस बार clear कर दी है, पहले क्या था था कि 5-10 number की हिंदी आपसे पूछी जाती है, तो उसके लिए भी आपको question नहीं पूछा जाएगा, इतने topic cover कर लीजिए, एक topic पर 3 दिन भी लगाओगे, 1 month के अंदर आप complete हिंदी tips पर याद कर लोगे, और easily be maximum marks जो है, वो score कर पाओगे, ठीक है, कौन कौन से topic है, सबसे पहले वर्ण, स्वर, व्यंजन, भाचा, यह आपको cover कर लना है, संग्या, स दोनों अलग अलग topic है, अव्यवय और प्रत्य, यह आपके जो important topic है, इन ही से ही जो है, वो आपके हिंदी में question पूछे जाएंगे, यह चीज़ याद रखेगा, आप मैं यह निबोता हो कि सारों से पूछे जाएंगे, बट इसी के around पूछे जाएंगे, हो सकता है, आपसे कि मुझे संग्या पढ़िती है, मुझे पड़ावान यह या संग्या आपको पता होना चाया किस तरीके से कोई व्यक्ति वाचे को भाव वाचे कहीशे हैं, किस तरीके से संग्या को convert करना है या सरवर्णाम क्या होती है, संधीव इखेद किस टाइप के होते है, खिस टैब कर सकते हो क्योंकि देखिए HPG के है बहुत वास्ट है Indian जी के बहुत वास्ट है आपका जो current affair है बहुत जादा वास्ट है एक Hindi आपका ऐसा section है जिसमें आप यह find out कर सकते हो कि भाई मुझे इतने topic पढ़ने है और इनसे ही question जो है वो पूछ जाएगे और जहाँ पर जो है वो marks वो भी आपकी जो है वो बहुत जादा help कर देगी ठीक है तो यह चीज जो है वो आपको करनी है और यह topics जो है वो note down कर लीजगा बहुत जादा helpful आपके लिए रहेंगे चले बढ़ते हैं English की तरफ English भी 20 नंबर की पूछी जाएगी ठीक है तो भाई scoring areas है बड़ होता क्या ह है कि maximum जो आपके students होते है ठीक है उनकी English जो है वो weak होती है maximum के साथ यह होता है इसमें करना क्या है सबसे पहले आपको tenses पता होनीचिए tenses क्या है most important section है और अगर आपको बिलकुल भी English नहीं आती है तो सबसे पहले आपको noun पता होनीचिए pronoun पता होनीचिए pronoun पता आपको tenses किसी sentence को, जब आपके पास English का sentence आएगा, तो उसको समझने के लिए सबसे पहले आपके पास क्या होनेची कि tenses की knowledge है, कि इसका असल में मतलब निकल क्या रहा है, रट्टा बाजी आपको नहीं करनी है, especially English के case में, तो tenses आप यूट्यूब पर वीडियो बगएरा है, सब कुछ यहां पर देख सकते हो, किसी भी चैनल की जो आपको अच्छा लगे, वहां से tenses आप समझ पाओगे, आप books बगएरा यूज कर पाओगे, तो ये आपकी क्या है, सबसे पहले ये आपकी basic चीज़ है, ये आपको पहले noun, pronoun, verb समझनी है, उसके बाद आपको tenses करने है, फिर बारे आती है prepositions की, कि कहां पर in, कहां पर on, ठीक है, the कहां पर use होता है, ठीक है, ये सारी चीज़े, मतलब the तो अलग हो गया, but in, on, at, ये कहां पर use होता है, prepositions में आते हैं, तो ये most important है, जिनसे सबसे ज़रा question जो है, वो examination में बनते हैं, उसके बाद, एंटॉनिम, synonym, daily आपको दस-दस करने हैं, एंटॉनिम, synonym, दस-दस करोगे, तो ही जाकर जो है, वो cover होगा, exactly, आप बहुत सारे, जो है, वो एक साथ cover नहीं कर सकते हैं, या तो आप route पढ़ते हो, तो आप उसके through cover कर सकते हो, बड़ इतना जादे detail में नहीं जाना है, तो synonym ये है, कि आप दस-दस करके cover कर लिजे, कोशिश कीजी, अपनी आदत बढ़ाईए, कि बही, मुझे जो है, वो दस-दस word meaning, जो है, वो daily सीखने है, फिर one word substitution important है, उसके बाद active, passive voice, ये वैसे पूछा तो, आज तक नहीं गया है, बड़ HP, PSC है, कुछ भी पूछ सकता है, तो ये सारे topic आपको जो है, वो English में करने है, बड़ सबसे पहले, आपका basic, जो है, वो clear होना ज़रूरी है, ठीक है, books, वही आपकी basic grammar, या फिर Lucentic English के आती है, जिसको आप जो है, वो check out कर सकते हो, बड़ पहले ये कर लिजेगा, उसके बाद tenses को अच्छे से समझ लिजेगा, इनको जब आप topic को कर लेगे, चार topic को, फिर देखेगा कि आपको लगेगा कि हाँ, मुझे थोड़ा बहुत English के बारे में पता है, अगर ये सारी चीज़ आपकी clear है, तो prepositions वगरा, antonyms, synonyms, one word substitution, ये सारी करनी जो है, वो कोई भी mention नहीं किया गया है, इन्डियन जीके के बारे में, एक आदा question आएगा भी तो वो आप easily cover कर लोगे, बात करेंगर इन्डियन जीके की, तो Indian history ज़्यादा तर आपको focus करना है, modern के उपर, फिर Indian geography, quality, economy, ये आपको cover करने हैं, अब देखें, वास्ट बहुत सारी, अब देखें, HPPSC है, class 3 के exam ले रहा है, और जो आपका, अगर, देखें, अगर paper 2 में आपकी Indian जीके पूछी जाती है, तो वो depend करेगा कि कितने question आपके वहाँ पर, जो है, वो Indian जीके से पूछी जाने तो, ऐसा तो नहीं है कि Indian जीके ही पूछी जाएगी, क्योंकि उसमें और भी question जो है, वो cover किये जाएंगे, तो यहाँ पर आपको selective चीज़े पढ़नी पड़ेगी, जैसे modern आप पहले cover कर लीजे, Indian history में, उसके बाद important, important topic cover कर लीजे, जो भी आपके important topic है, उसके बाद जो, जैसे ancient से और medieval से, आपके जो भी important रहते, वो सारी चीज़े आपको cover कर लेनी है, ठीक है, तो इसके लिए मैं book बताऊँगा आपको, इसी तरीके से Indian geography, policy, standard books पढ़ने के आपको ज़रूरत नहीं है, तो अगर हम यहाँ पर books की बात करें, तो lucent हो गई आपकी, या फिर आपकी भारत दर्पन हो गई, ठीक है, अब भारत दर्पन में क्या है, कि इसमें mcqs भी दिये गए है, lucent में सिरफ आपकी detail दी गई है, तो इन ही book को आपको यह सारा इसमें cover कर लेगी, जो lucent है वो तो बहुत पतली सी book है, तो आप section wise divide कर लीजिए, तो यह सारे chapter उसमें cover हो जाएगे, हाँ, इनको आप cover कर लेते हो, आपको लगता है कि भाई, मुझे कमी लग रही है, तो आप standard books follow कर जकते हो, बढ़ यही अगर आप 2-3 बार revise कर लेते हो, बहुत जादा helpful रहेगी, भारत दरपन थोड़ी मोटी book है, क्योंकि इसमें MCQs भी आपको साथ में दिये गए, तो यह choice completely आपकी है, बढ़ इससे उपर मत जाहिएगा, यही books जो है, वो sufficient रहेगी, अच्छा है, Indian economy को आप skip कर सकते हो, जुनको अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि इतने भी ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इन exams के लिए, बढ़ आपको करना कहा है कि economical survey पढ़ लेना है, concept जिसे की national income वगरा क्या होता है, किस तरीके से निकाली जाती है, यह economy के concept आपको पता होने जीए, प्लस previous year question paper में जो भी HPPSC ने, आपके जो economy से related question पूछे है, उसको cover कर लीजे, तो यहाँ पर आप Indian economy पढ़ने के आपको ज़ पर हो जाएंगे, ठीक है, बट क्या होता है कि students के बाद time नहीं होता, बोरियत जादा हो जाती है, तो पढ़ते नहीं है, या फिर paper मिल नहीं पाते है, तो उसका भी solution जल्दी लेकर आएंगे, ठीक है, बट आपको इसी तरीके से जो है, वो follow करना है, अच्छा, आप कुछ important tips students के लिए, जो कि आपके लिए जरूरत पढ़ेगी आपको, पहली बात क्या है, कि paper 1 और 2 के लिए आपको इकठे तयारी करनी है, बहुत मैं देख रहा हूं students में क्या है कि paper 1 की तयारी सर कैसे करे, भाई paper 1 की नहीं, आपको 2 की भी एकदम साथ करनी है, वैसे तो paper 1, paper 2 आप अभी के लिए दिमाग से निकाल दो, आपको इंडियन जी के भी पढ़नी है, एच्पी जी के भी पढ़नी है, इंगलिश, हिंदी, ठीक है, और आपको current affair भी पढ़ने, अब अगर आपके paper 2 में ये बोला गया कि, भाई, HPG के भी पूछी जाएगी, question चाहे 10 पूछी जाए अपने subject को बांट दीजे, जो भी मैंने आपको बताया है, HPG के, current affair, Hindi, English और Indian जी के, ये सारा आपको पढ़ना है, less sources को use करना है, जादा books नहीं रखनी है, एक subject के लिए एक book जो है वो देख लीजेगा, और उसको जो है वो आपको पढ़ना है, current affair को skip बिलकुल नहीं करना है ठीक है, new content पढ़ने से जरूरी है कि आपकी revision जादा हो, ठीक है, तो जो भी पढ़ोगे, at least ये रखेगा, अगर आपकी बहुत जारा memory week है, तो हर new chapter पढ़ने से पहले previous को, जो है, वो revise कर लिजेगा, नहीं तो Sunday का दिन तो रखेगा कि आप revise कर पाओ, previous year paper को जरूर analyze करना है ठीक है, maximum चीज़े महां से cover हो जाएंगी, और detail पर जो है, वो focus करना है, ठीक है, क्योंकि आपके matching में question बहुत जारा पूछे जा सकते हैं, इसके chances जादा है कि आपसे peaks यहां पर लिख दी, उसकी height लिख दी, तो अगर आपको detail में पता होगा, तो जादा आप अच्छे से त यारी कीजिएगा, कल से हम HPG की class से शुरू कर रहे हैं, जूड जाएगा उसके साथ, thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे next video के साथ,